नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। आज का सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या maharasthra में इंडिया गठबंधन कामयाब हो सकेगा? कहीं maharasthra में भी बंगाल की तरह खेल ना हो जाए। दरअसल लोकसभा चुनाव करीब आ गया है, पर विपक्ष seat-sharing के मुद्दे पर बुरा फंसा है। maharasthra की 48 सीटों को लेकर इंडिया अलायंस के घटक दल कांग्रेस, उद्धव की शिवसेना और शरद पवार के बीच सीटों को लेकर बात नहीं बन पा रही है। ज्यादातर सीटों को लेकर खींचतान तेज होती जा रही है। नेताओं के बीच में जुबानी जंग भी शुरू हो गई है। दरअसल uddhav thackeray ने अमोल कीर्तिकर को उत्तर पश्चिम लोकसभा सीट से उम्मीदवार घोषित कर दिया। वहीं कांग्रेस की तरफ से sanjay nirupam लगातार इस सीट पर दावा कर रहे थे, जो uddhav thackeray पर बुरे भड़क उठे हैं। तो इंडिया गठबंधन में seat-sharing को लेकर क्या कुछ चल रहा है maharasthra में, बताएंगे आपको। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
uddhav thackeray क्यों उम्मीदवारों का ऐलान पे ऐलान किए जा रहे हैं, क्या चल रहा है seat-sharing को लेकर?
देखिए, कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा। खबर तो यह आ रही है कि शिवसेना भी टूट रही है और कांग्रेस पार्टी भी टूट गई है। अब बहुत सारे लोग जो है मुखर होकर के वो अब बयानबाजी शुरू उन्होंने कर दिया। पहले जो काम ये उखाड़ दिया एडिटर संजय राउत क्या करता था, तो sanjay nirupam उसी अखबार के एडिटर रह चुके हैं जिसका एडिटर अभी ये संजय राउत है, है ना? सब संजय ही है, सामना में संजय। तो निरुपम साहब भी पहले शिवसेना में थे, फिर कांग्रेस पार्टी में आ गए, कोई बात नहीं। लेकिन आज नई जानकारी मिली कि uddhav thackeray ने जिस शख्स को उत्तर पश्चिम मुंबई के सीट पे उतारा है, वो उसके ऊपर खिचड़ी घोटाले का आरोप है। मतलब सारे चीजों का कोई चारा घोटाला बात जो है वो इंडी गठबंधन में है। ये खिचड़ी घोटाला बताइए, अजीबोगरीब घोटाला है। तो जैसे ये घोषणा कर दी गई और राइटली सो sanjay nirupam भड़क भड़क गए और भड़कना उनको बनता भी है। लेकिन उनके भड़कने से क्या होगा? जब जिस पार्टी के तुम हो उस पार्टी का शीर्ष नेतृत्व ही हर जगह रेंग रहा हो, हर जगह अपने नेताओं को बेइज्जत करवा रहा हो, हर जगह हाथ जोड़ के खुद आ बैल मुझे मार, उस तरह की स्ट्रेटजी पे काम कर रहा हो, तो sanjay nirupam के भड़कने ना भड़कने से क्या होगा?
जी।
अब दर्द मिल रहा है उनको। अशोक चौहान भारतीय जनता पार्टी में आए तो बयानबाजी कर रहे थे, कह रहे थे कि कांग्रेस पार्टी ने सब कुछ दिया, इज्जत दी, पद दिया, इतने दिनों तक के लीडर बनाया, और जब सबसे खराब मौका है तो आप पार्टी छोड़ के चले जा रहे हैं। बड़ा ज्ञान दे रहे थे।
जी।
अब ये ज्ञान काम नहीं आ रहा है जब खुद की सीट जो है वो लटक गई है। क्या हुआ? हुआ ये, ये दूसरी सीट के ऊपर uddhav thackeray ने उम्मीदवार की घोषणा कर दी। ये प्रेशर टैक्टिस है। शिवसेना इसी तरह का blackmailing politics Bharatiya Janata party के साथ बहुत दिनों तक करती रही। uddhav thackeray इसी को राजनीति समझते हैं कि ब्लैकमेल करो। तो आपने पहले साउथ मुंबई में खड़ा कर दिया, तो वहां बीजेपी कांग्रेस वाले वो उठ के चल दिए वहां से। भाई आपका ये देवरा क्यों छोड़ा? वो इसीलिए छोड़ा कि भाई आपने शिवसेना ने यूनिलैटरली सावंत साहब को खड़ा कर दिया, वहां पे घोषणा कर दी और मुंह में दही जम गया राहुल गांधी के, सोनिया गांधी के, खड़ गए। उसकी तो कोई हैसियत ही नहीं है, जाने दीजिए। कम से कम आपको फोन करके बोलना था uddhav thackeray को कि अगर आप गठबंधन में हैं तो गठबंधन में आप सीटें तो तब डिक्लेयर करोगे जब एक बार seat-sharing का मालूम हो जाए कि कौन सी सीट किसके पास है, कि आप अपने मन से ही। तो इसने टेस्ट किया, भाई नॉर्थ मुंबई में कुछ नहीं हुआ, तो इधर दूसरा भी करके देखो, राहुल गांधी कुछ बोलता है, सोनिया गांधी कुछ बोलती है, कोई नहीं बोला। कहां है नाना पटोले, कहां है बाकी लोग? क्योंकि राहुल गांधी ने कह दिया है कि कोई भी स्टेट लीडर अपने राज्य में चल रहे seat-sharing के ऊपर कोई बयान नहीं देगा। देखिए कितनी बेइज्जती हुई है कांग्रेसियों की पंजाब असेंबली के अंदर। ये क्या नाम है ये जयराम रमेश,
जी।
उसको प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बोलना चाहिए ना।
हम्म।
राहुल गांधी को बयान देना चाहिए कि भाई हम गठबंधन में है, इसका मतलब नहीं है हमने अपना आत्मसम्मान खो दिया है। Sanjay Nirupam को यही समझ में नहीं आ रहा है।
लेकिन क्या Sanjay Nirupam शांत रहेंगे? क्योंकि वो तो अब बयानबाजी कर रहे हैं, उद्धव गुट की शिवसेना को बची कुची शिवसेना इस तरह के बयान दे रहे हैं। बहुत सारे बड़े बड़े नेता चले गए बीजेपी में, कहीं अगला नंबर Sanjay Nirupam का तो नहीं है?
Sanjay Nirupam को देखिए, भारतीय जनता पार्टी में आने के लिए तो सब तैयार है, क्वेश्चन ये नहीं है।
हम्म।
बहुत लोगों से खबर भी भिजवाया जा रहा है कि हम भी आना चाहते हैं, हम भी आना चाहते हैं। पॉलिटिशियंस के लिए तो एक ही चीज समझना होता है,
जी।
वो हारे हुए घोड़ों के ऊपर थोड़े बेट लगाते हैं। Everybody wants to be in winning side, winning team. अब यहां भाई मुंबई कांग्रेस का अध्यक्ष रहा है Sanjay Nirupam, और आपने उसकी ही सीट के ऊपर कब्जा कर लिया तो वो तो भड़केंगे ही।
जी।
और आपने जो कहा कि भाई वो बयान दे रहे हैं, बयान दे, वो बीजेपी में चले जाएं, लेकिन शर्त तो यही है कि बीजेपी वाले उसको लेने के तैयार हैं तब।
हम्म।
जिस तरह की भाषा, जिस तरह की चीजें वो पीछे कर चुके हैं, वो सोशल मीडिया का जमाना है, it is difficult for him. लेकिन फिर भी अमित शाह का दिल जो है बड़ा बड़ा है, वो सर्वे, ये हर सीट पे सारे सर्वे करवा के बैठे हुए हैं। अगर वहां ये पॉजिटिविटी अगर ये नजर आता है कि भाई ये हमारा उम्मीदवार हो सकता है, कांग्रेस का ही सही, कोई बात नहीं, ये जीता सकता है, ये जीत के आ सकता है, तब तो कंसिडर किया जा सकता है। जहां डाउटफुल होगा तो Sanjay Nirupam फिर यही चीखते चिल्लाते रहेंगे कांग्रेस के अंदर, कोई सुनने वाला नहीं है, कांग्रेसियों की गुहार सुनने वाला कोई नहीं है। क्यों? क्योंकि मुंबई के अंदर तो आप देखिए कांग्रेस पार्टी की स्थिति क्या हो गई है। शिवसेना कह रही है भाई कांग्रेस से ज्यादा सीट चाहिए, सीट है अड़तालीस, बाईस मांग रही है, तो बाईस अगर कांग्रेस पार्टी उनको दे देगी, बाकी लोग क्या करेंगे?
जी।
शरद पवार को भी बाकायदा ब्लैकमेल किया जा रहा है। शरद पवार के साथ जो लोग बैठे हुए हैं उनकी तो हालत और भी खराब है, उनको इसलिए ज्यादा सीटें कोई ऑफर नहीं कर रहा है, कोई कह रहा है छह, कोई कह रहा है सात, क्योंकि पता नहीं। अब आप ये देखिए शिवसेना कि चुनाव के बाद वो एनसीपी वाले चले जाएं उधर, कौन क्या कर लेगा। तो जो स्थिति देखिए, मैं बार बार कहता रहा हूं शुरू से ही, कि ये इंडी गठबंधन नाम का कोई चिड़िया है नहीं,
उड़ गई है,
तो कभी थी नहीं। ये कांग्रेस के कुछ लोगों ने ये किया कि ये यूपीए जो है नाम हटाओ, यूपीए नाम हटाओ, क्योंकि यूपीए के नाम बोलते ही लोगों के दिमाग में आता है कि ये चोर उचक्के हैं, लुटेरे हैं, बेईमान हैं, घोटालेबाज हैं, भ्रष्टाचार से जो है वो तुरंत दिमाग में आ जाता है। So let's change the name. तो उन्होंने इंडी गठबंधन कर दिया, इंडी कर दिया तो कोई बात नहीं, ठीक है, लेकिन कहाँ है ये गठबंधन? कोई फैसला हो सका? नहीं हो सका। तो ये तो शुरू से ही कि भाई आप अब जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है, ये नॉन सीरियसनेस, ये राहुल गांधी के नॉन सीरियसनेस की वजह से ये बंगाल में खत्म हुआ, बिहार में भी खत्म हो गया, ये यूपी में खत्म हो गया, महाराष्ट्र में खत्म होने के कगार पे है। तो जब गठबंधन रहेगा ही नहीं तो राहुल गांधी क्या करेंगे? हाँ, क्या करेंगे? तो महाराष्ट्र भी जो है वो ममता बनर्जी के बाद महाराष्ट्र में भी ये इंडी अलायंस ये टूट की कगार पे है।
जी बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए। तो seat-sharing को लेकर जमकर बवाल है।
धन्यवाद।
कांग्रेस नेता Sanjay nirupam ने उद्धव गुट की शिवसेना को बची कुची शिवसेना बताते हुए अमोल कीर्तिकर की उम्मीदवारी की घोषणा का विरोध किया है। जुबानी जंग भी तेज होती जा रही है। अब देखना होगा seat-sharing पर क्या कुछ बात बन पाती है। आप अपनी राय इस पर कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।